पर सर ये इतने सब्जेक्ट्स तो ज़- आ- और इतने ऑप्शंस आइडियल वर्ल्ड में तो इट इज़ परफेक्ट, पर ये शहरों तक भी अ- स- अगर सिर्फ शहरों तक सीमित रहेगा, अगर सिर्फ टियर वन सिटीज़ में सीमित रहेगा, अभी भी आप देख लीजिए थोड़ा सा रूरल एरिया में जाएंगे तो टेक्नोलॉजी एंड स्किल्स इसमें कितना फ़र्क हो जाता है।
नहीं, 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 ऐसा नहीं, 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 देखो स्मिता जी, मैं बड़ा नम्रता से इस विषय में आपसे असहमत रहूं, करूंगा।
हम्म।
ये स्थिति बदल रही है।
ओके।
देखो भारत में क्या हो रहा है, अभी कोरोना के दिनों में एक असेसमेंट है, ये लर्निंग लॉस में हम कहाँ खड़े हो रहे हैं।
हम्म। हम्म।
एक प्रथम करके जो देश के एक विश्वसनीय सामाजिक संगठन है, उनकी एक असेसमेंट रिपोर्ट आई, उसमें निकाला भारत की सिक्सटी, मैं दो साल पहले की रिपोर्ट के बारे में उल्लेख कर रहा हूँ, सिक्सटी सेवन परसेंट घरों में स्मार्टफोन उपलब्ध है।
हम्म।
कल मेरे को मेटा के ग्लोबल प्रेसिडेंट आए थे, ग्लोबल पॉलिसी प्रेसिडेंट आए थे, उन्होंने मेरे को एक जानकारी दी कि भारत में अभी लगभग unique consumer of Meta company, कोई Facebook में है, कोई व्हाट्सएप में है, कोई इंस्टा में है, इनमें से तीनों में अगर तीनों मिला तो लगभग डेढ़ सौ करोड़ है।
हम्म। हम्म।
हमारे आबादी तो ऊपर है, लेकिन कई लोग मल्टीपल यूजर है।
हम्म।
कम से कम पचहत्तर से अस्सी करोड़ सिटीजन स्मार्टफोन और टेक्नोलॉजी के साथ जुड़ चुके हैं।
हम्म।
आने वाले दिनों में क्लासरूम हमारे हाथ में रहने वाला गैजेट के ऊपर आ जाएगा, स्किलिंग उस गैजेट से हमको मिलने लगेगा।
हम्म।
और मैं आपके पास तो सौ एग्जाम्पल बता सकता हूँ, देश की ग्रामीण इलाका, देश की ट्राइबल्स, देश की अत्यंत वंचित वर्ग के लोग टेक्नोलॉजी के माध्यम से खुद को कैसे एम्पावर किए हैं, उसकी सबसे बड़ा उदाहरण है आज देश की डिजिटल सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर।
हम्म। हाँ। हम्म।
ये जो आज देश की बन चुकी है, इसलिए हम विश्व की एक सौ रुपया की अगर डिजिटल ट्रांजैक्शन होती है तो फोर्टी सिक्स रुपीज़ भारत में केवल होती है।
हम्म।
इसीलिए आने वाले दिनों में जो ये सारा विषय भी सब जगह पे सब नहीं होगा।
हम्म। हम्म।
एक जिले में, एक जिले में एक निर्दिष्ट प्रकार की इकोनॉमी है, कुछ कन्वेंशनल इकोनॉमी है, एग्रीकल्चर डिस्ट्रिक्ट है, फूड प्रोसेसिंग यूनिट है, वहाँ डायरी है, वहाँ कोई बड़े कारखाना लगे हैं या बड़े प्रोजेक्ट आने वाला है।
हम्म। हम्म।
स्किल्स और वोकेशनल एजुकेशन को उस ढंग से ही ओरिएंटेशन दिया जाएगा।
हम्म।
ये फ्लेक्सिबिलिटी अभी हमने बोर्ड्स को और स्कूल्स के हाथ में दे रहे हैं।
हम्म।
पढ़ाई और कमाई, कॉम्पिटेंसी एंड डिग्री, ये दो विपरीत दिशा में नहीं है।
लिंक करने के लिए। हम्म।
प्रधानमंत्री जी ने तो ये भी प्रेडिक्ट किया है, हमारे लिए डिग्री जितना महत्वपूर्ण है उतनी ही महत्वपूर्ण कॉम्पिटेंसी है।
हम्म।
और कॉम्पिटेंसी बढ़ाने के लिए आयु, जैसे हमने शुरू में कहा, सिर्फ कॉलेज और स्कूल गोइंग स्टूडेंट्स के लिए नहीं है।
हम्म, हम्म।
भारत में लगभग पचास करोड़ वर्कफोर्स है।
हम्म।
तीस करोड़ स्टूडेंट है। ये अस्सी करोड़ लोगों की कॉम्पिटेंसी बढ़ाने के दायित्व भारत सरकार की शिक्षा और स्किल विभाग की है, पॉलिसी के लेवल पे।
हम्म।
राज्यों की दायित्व है, इंडस्ट्री की दायित्व है।
हम्म।
ये सारा विषय एनईपी में एनविजन किया गया है।
हम्म।
और आने वाले दिनों में देश में अगर हमको फाइव ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी बननी है, और जो प्रधानमंत्री जी ने कहा कि आने वाले पाँच साल में हम विश्व की तीन नंबर की इकोनॉमी बनेंगे, तो उसी का पहला आवश्यकता है देश की नॉलेज लेवल को एक मैसिव हैंड होल्डिंग करके अपग्रेड करना पड़ेगा।
आप एजुकेशन और स्किल की बात कर रहे हैं, लाइक एवरीबॉडी नोज कि स्किल डेवलपमेंट भी uh, आपका पोर्टफोलियो है। <coughs> uh, इसमें क्या हो रहा है कि according to one report India has about two million graduates and half a million post graduates who are unemployed in the country. forty seven percent graduates in India are not suitable for any industry role. तो यही बात चल रही थी कि जब आप everybody has like even to tier two level और रूरल एरिया में भी जब स्मार्टफोन आ गया तो imparting skill should not be a problem. Impart कर सकते हैं, लेकिन अगर वो स्किल्ड लेबर फोर्स को नौकरी नहीं मिल रही तो फिर देर इज़ अ डिस्कनेक्ट। वो बहुत से लोग सोचेंगे हम ये स्किल क्यों लें, हम क्यों टेक्सटाइल इंडस्ट्री में आ, काम सीखें, क्योंकि जब टेक्सटाइल इंडस्ट्री ही नहीं है, we'll have to leave the state and go. Tamil Nadu की बात कर रही हूँ शायद। If we want to leave from here and we have to leave the state, then what is the point in getting skilled from here जब इंडस्ट्री नहीं है?
देखिए, मोबिलिटी ना, वर्कफोर्स मोबिलिटी ये कई नई चीज़ नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आपको मैं बताऊं, गुजरात के कुछ इलाका में हम सभी की धारणा है कि हमारे भारतीय मूल के लोग, मेरा तो व्यक्तिगत धारणा था भारतीय मूल के लोग कॉलोनी के कारण शायद अफ्रीका भी कॉलोनी रहा, हमारी उसी कॉलोनी के कारण, कॉलोनियल रूल्स के कारण उन दिनों में भारतीय मूल के लोग अफ्रीकी देशों में गए हैं।
हम्म। हम्म।
गुजरात के कुछ इलाका में लोग सात सौ आठ सौ साल पहले इधर से गए थे, उधर से गए आए थे।
हम्म।
उड़ीसा के कोणार्क मंदिर में जो हजारों साल पहले बना जिराफ की स्केच है, जिराफ की चित्र।
ऑस्ट्रेलिया से आए हैं उसका मतलब।
तो फिर तो मोबिलिटी कहाँ से कहाँ तक था, ये पुराने चीज़ है।
हाँ। हाँ, ठीक है।
आज अभी जो कोरोना पिछले दिनों में हम सबको चपेट में लिया, उस कोरोना के समय में जो मोबिलिटी की एक स्पष्टता सबके मन में आई, मैं कहूँ स्पष्टता, कई प्रकार की भ्रांति उस समय में हुई थी, लोग कैसे जाएंगे, कहाँ जाएंगे, फिर इकोनॉमी रिज्यूम करेगा कि नहीं करेगा।
हम्म।
लोग रहे, लोग लौटे, लोग फिर दोबारा लौट के गए वर्क प्लेस में, फिर हमारी इकोनॉमी पटरी पे आ गया।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये सारे को देखते हुए आज मोबिलिटी एक कोई आइसोलेटेड चीज़ और रेस्ट्रिक्टिव चीज़ नहीं रहा है।
हम्म।
देश एक बड़ा वर्क प्लेस बन चुका है। देश की फंडामेंटल्स, इसीलिए देखिए सरकार की एनाबलिंग पॉलिसीज को देखिए, हमने जब कहा one nation one ration card, उसकी अर्थ क्या है? मोबिलिटी की हिंड्रेंस क्या होती थी, हर्डल्स क्या होती थी?
हम्म।
गांव में रेशन कार्ड बना है, काम करने के लिए शहर को गया, देश राज्य छोड़ के गया तो रेशन कार्ड तो गया।
हम्म। हाँ, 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 हाँ।
अभी हमने पॉलिसी बनाया टेक्नोलॉजी के कारण मोबिलिटी करेगा।
हम्म। हम्म।
गांव की एक छत्तीसगढ़ की गांव में भी चावल लेगा, आधे चावल तमिलनाडु की अपने वर्क प्लेस में भी चावल लेगा, ये संभव है।